इंडिया के अंदर सभी PUBG players PUBG mobile India की रिलीज डेट का इंतजार कर रहे हैं और यही आपके लिए एक अच्छी खबर निकलकर सामने आ रही है। PUBG Mobile India की रिलीज डेट सामने आ रही है, तो आज की वीडियो में आपको पता लगने वाला है। काफी सारी रिपोर्ट सामने आई हैं जिनके अंदर PUBG Mobile की ऑफिशियल रिलीज डेट बताई जा रही है। साथ ही में PUBG Mobile से रिलेटेड काफी सारी और न्यूज और कुछ अपडेट्स निकलकर सामने आ रहे हैं जो PUBG यूजर्स को जरूर जाने चाहिए। साथ ही में बोला जा रहा है कि TikTok भी इंडिया के अंदर वापसी कर सकता है। इस अपडेट के ऊपर भी मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक सारा देखिएगा। So let's start. सबसे पहले बात करते हैं हम PUBG Mobile India की। तो जैसा कि आपको पता है PUBG Mobile India बहुत जल्दी ही इंडिया के अंदर वापसी करने वाला है, ऐसा PUBG Mobile का कहना है। बट इंडियन गवर्नमेंट ने ऐसा कोई अपना ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं दिया है कि वो PUBG Mobile को परमिशन देने इंडिया के अंदर। तो यहां पर PUBG Mobile के लिए एक दिक्कत खड़ी हो सकती है कि कहीं इंडियन गवर्नमेंट उनको परमिशन ना दे। बट गाइस इसके काफी ज्यादा चांस हैं कि इंडिया के अंदर PUBG Mobile कमबैक कर सकता है, क्योंकि अब उसका चाइना से कोई रिलेशन नहीं है। साथ ही में 100 मिलियन डॉलर भी इंडिया के अंदर इन्वेस्ट करने वाला है और ऑफिस भी ओपन किया जाएगा और कुछ एम्प्लॉइज को यहाँ पर जॉब भी मिलने वाली है। तो यहाँ पर काफी ज्यादा चांस बढ़ जाते हैं PUBG Mobile के कमबैक के। बट अभी भी हम 100% कंफर्म नहीं कह सकते हैं। बट अभी PUBG Mobile के कमबैक की काफी ज्यादा न्यूज आ रही है। पहले बोला जा रहा था कि PUBG Mobile की जो रिलीज डेट है वो 14 नवंबर की हो सकती है, बट 14 नवंबर को डिले कर दिया गया। गाइस इंडिया के अंदर PUBG Mobile एक नए नाम से लॉन्च की जाएगी, PUBG Mobile India, और ये बिल्कुल जीरो से प्ले स्टोर के ऊपर स्टार्ट होने वाली है। 14 नवंबर को लॉन्च करने को बोला जा रहा था, बट 14 नवंबर को तो यहाँ पर लॉन्च नहीं हो पाई। तो अभी जो नई डेट सामने आ रही है वो है 20 नवंबर। तो काफी सारे यूजर्स और काफी सारे गेमर्स हैं वो बता रहे हैं कि यहाँ पर 20 नवंबर को PUBG Mobile India के अंदर रिलीज हो सकती है। PUBG Mobile का एक टीजर भी जारी किया गया था जिसके अंदर बताया जा रहा था कि PUBG Mobile काफी जल्दी इंडिया के अंदर वापसी कर सकता है और अभी 20 नवंबर यहाँ पर फाइनल की जा रही है कि PUBG Mobile India को कमबैक कर लेगा। बट ये भी कंफर्म नहीं है, काफी सारी रिपोर्ट्स ऐसा बता रही हैं, बट PUBG Mobile की ओर से ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया गया है। सिर्फ 20 नवंबर को यहाँ पर कमबैक का अनुमान लगाया जा रहा है। साथ ही में काफी सारी रिपोर्ट्स ऐसा भी बता रही हैं कि जो PUBG Mobile है वो 20 नवंबर को या फिर 2020 में नहीं आएगी, वो 2021 के स्टार्टिंग में आने वाली है। काफी सारी और जो इंटरनेशनल रिपोर्ट्स हैं वो ऐसा बोल रही हैं, बट जो इंडियन रिपोर्ट्स हैं उनके अकॉर्डिंग ये 20 नवंबर या फिर इसी साल के एंड तक आपको देखने को मिल सकती है। तो देखते हैं आगे क्या होता है। बट यहाँ पर गवर्नमेंट इसको अलाउ करेगी या फिर नहीं करेगी, तो यहाँ पर भी इसकी एक प्रॉब्लम हो सकती है। इस PUBG Mobile का जो एक और अपडेट है वो ये है कि जो PUBG Mobile के अंदर आपका डेटा था, यानी कि जो आपका पहले जितना भी अकाउंट था उसके अंदर आपका जितना भी सामान था, आपकी कॉस्ट्यूम थी या फिर आपकी बीपी थी, आपकी यूसी थी, उसको माइग्रेट किया जाएगा। तो ऐसा भी रिपोर्ट सामने आ रही है कि जितना आपका डेटा था वो आपके इस नए वाले PUBG Mobile India game के अंदर आ जाएगा, सेम टू सेम जितने आप रैंक के ऊपर थे, जितने आप लेवल के ऊपर थे, या फिर आपके पास जितनी बीपी थी, आपके पास जितने कॉइन थे, यूसी थी, वो सभी आपके इस नए वाले गेम के अंदर भी आपको देखने को मिल जाएगी। आपका नया वाला जो अकाउंट है उसका डेटा उसके अंदर आपका ट्रांसफर हो जाएगा। तो ऐसी रिपोर्ट्स भी सामने आ रही हैं। 20 नवंबर को होगी या फिर नहीं होगी, इसका पता आपको काफी जल्दी लगने वाला है। गाइस जो नेक्स्ट अपडेट है वो है टिकटॉक की ओर से। जैसा कि PUBG मोबाइल के कमबैक के बारे में बोला जा रहा है, तो टिकटॉक वाले भी सोच रहे हैं कि उनका भी कमबैक हो जाएगा। बट टिकटॉक का कमबैक होना काफी ज़्यादा मुश्किल है इंडिया के अंदर, क्योंकि जो टिकटॉक है वो पूर्ण रूप से चाइना की ऐप है। बट जो PUBG मोबाइल थी वो चाइना की नहीं थी, वो साउथ कोरिया की थी। बट ऐसा अब काफ़ी ज़्यादा बोला जा रहा है कि अगर PUBG mobile India के अंदर आई तो टिकटॉक के आने के चांस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। बट गाइस ऐसा नहीं है, इसके चांस काफ़ी ज़्यादा कम है कि टिकटॉक इंडिया के अंदर वापसी करेगा। साथ ही में अब काफ़ी सारे लोग टिकटॉक को भूल चुके हैं, क्योंकि Instagram रील्स है, स्नैक वीडियो है और उसी के अलावा और भी काफ़ी सारी शॉर्ट वीडियो ऐप आ चुकी हैं। अब सभी उन शॉर्ट वीडियो ऐप्स के ऊपर जा चुके हैं और काफ़ी सारे लोग यूट्यूब के ऊपर आ चुके हैं। बट गाइस यहाँ पर जो टिकटॉक इंडिया के हेड है निखिल गांधी, उन्होंने बोला है कि टिकटॉक के अंदर 2000 लोग काम करते हैं और यहाँ पर और भी ज़्यादा इनकी ग्रोथ की चांस थे, यहाँ पर और भी ज़्यादा उनके एम्प्लॉय थे, तो उनकी जॉब भी यहाँ पर खतरे में है। साथ ही में उन्होंने बोला है कि वो सभी रूल्स को फॉलो करते थे और सिक्योरिटी भी बिल्कुल सेफ थी। बट अभी वापसी के चांस काफ़ी ज़्यादा कम लग रहे हैं, बट इसे कुछ चांस हैं, बट ऐसा होना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। तो भाई ये थे PUBG मोबाइल और टिकटॉक से रिलेटेड अपडेट। तो comment करके आप कुछ पूछ सकते हैं, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thanks for watching.